Hello everyone, welcome back to the channel. So यहाँ पर हम 2023 में जितने cyclones आए हैं, किसके द्वारा नाम दिया गया है, कहाँ पर उन्होंने अफेक्ट किया है, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, cyclone Michaung was recently seen in news, the name Michaung is given by which country? ये नाम दिया गया है म्यांमार के द्वारा। थोड़ा नाम से भी समझ आ रहा होगा, बांग्लादेश, यूएई, इंडिया यहाँ से रिलेटेड नहीं है। और इंडिया में भी, वैसे इंडिया से भी कनेक्ट हो सकता है नॉर्थ ईस्ट से, पर बेसिकली म्यांमार कंट्री के द्वारा ये नाम दिया गया है। इस साइक्लोन ने तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और ओडिशा को हिट किया है और साइक्लोन बे ऑफ बंगाल में फॉर्म हुआ था। ठीक है, cyclone michaung. अब आगे चलने से पहले ना एक बार बेसिक चीज़ देख लेते हैं कि साइक्लोन के नाम किस तरह से डिसाइड किए जाते हैं। तो वर्ल्ड मेटीरियोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो है, इसने कुछ गाइडलाइंस सेट की हुई हैं। इसके आधार पर तेरह कंट्रीज़ ऐसी हैं, तेरह कंट्रीज़ हैं जो डब्ल्यू एम ओ की economic and social commission for Asia Pacific इसमें शामिल है। ये तेरह कंट्रीज़ हैं Bangladesh, India, Iran, Maldives, Myanmar, Oman, Pakistan, Qatar, Saudi Arabia, Sri Lanka, Thailand, UAE और यमन। ये तेरह की तेरह कंट्रीज़ क्या करती हैं, एक लिस्ट प्रोवाइड करती हैं। जैसे इंडिया ने कुछ चार पाँच नाम, दस नाम दे दिए, बाकी तेरह कंट्री ने कुछ कुछ नाम दे दिए साइक्लोन के, उनकी लिस्टिंग कर दी गई। अब ये जो नाम ऑलरेडी दिए हुए हैं, कोई भी साइक्लोन आता है इन्हीं नामों को यूज़ किया जाता है रोटेशनल बेसिस पर। जैसे कि बेसिकली ट्रॉपिकल साइक्लोन की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, ये सारी कंट्रीज़ ट्रॉपिकल कंट्रीज़ हैं, ट्रॉपिकल एरियाज़ में देखने को मिलती है, ट्रॉपिकल साइक्लोन की बात यहाँ पर की जा रही है। ठीक है, अब देखिए वर्ल्ड वाइड छः रीजनल स्पेशलाइज्ड मेटीरियोलॉजिकल सेंटर्स हैं और पांच regional tropical cyclone warning centres हैं, जो कि जो भी एडवाइजरी जारी करनी होती है, ट्रॉपिकल साइक्लोन को नाम देना होता है, ये सब काम करते हैं। तो ये जो छः रीजनल स्पेशलाइज्ड मेटीरियोलॉजिकल सेंटर है ना, आर एस एम सी, इनमें से एक इंडियन मेटीरियोलॉजिकल डिपार्टमेंट भी है, आई एम डी भी है, जो कि ये थर्टीन कंट्रीज़ हैं, इनके लिए चीज़ें करता है। ट्रॉपिकल साइक्लोन जो भी आ रहा है उससे रिलेटेड कोई जानकारी प्रोवाइड करनी है, नाम रखना है, ये सारे काम इंडियन मेटीरियोलॉजिकल डिपार्टमेंट करता है इस रीजन के लिए। ठीक है, इन थर्टीन कंट्रीज़ के लिए। तो ये चीज़ें याद रखिएगा। नेक्स्ट बात करें अब यहाँ पर साइक्लोन के नाम कुछ कंट्रीज़ के द्वारा जो सजेस्ट किए गए हैं, जो नेक्स्ट साइक्लोन आएंगे उनके जो रखे जाएंगे नाम। ठीक है, नेक्स्ट फोर अपकमिंग cyclones जब भी आएंगे तो उनके नाम यही रखे जाएंगे। अब नेक्स्ट का रेनल रखा जाएगा, साइक्लोन रेनल, ये ओमान के द्वारा नाम दिया गया है। साइक्लोन असना पाकिस्तान ने दिया है। साइक्लोन दाना कतर के द्वारा नाम दिया गया है और साइक्लोन फेंगल ये सऊदी अरबिया के द्वारा दिया गया है। तो अब नेक्स्ट चार साइक्लोन जो भी आएंगे उनके नाम यही देखने को मिलेंगे और ये कंट्रीज़ के द्वारा सजेस्ट किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं अब। Cyclone Biparjoy was recently seen in news, the name Biparjoy is given by which country? इस नाम को दिया है बांग्लादेश ने।
ठीक है, बिपरजॉय एक बंगाली शब्द है, इसका मतलब होता है डिजास्टर या फिर कैलामिटी। ये साइक्लोन अरेबियन सी में आया था और इसने गुजरात में मांडवी और पाकिस्तान में कराची को अफेक्ट किया था। Cyclone Mandous was recently seen in news. The name Mandous is given by which country? तो ये मंडोस नाम यूएई के द्वारा दिया गया था। ये साइक्लोन बे ऑफ बंगाल में आया था, इसने तमिलनाडु और पुडुचेरी के कोस्ट को हिट किया था। अगला क्वेश्चन है cyclone Sitrang was recently seen in news. The name Sitrang is given by which country? ये नाम दिया है थाईलैंड ने। बे ऑफ बंगाल में ये वाला भी साइक्लोन आया था और बांग्लादेश को इसने बेसिकली अफेक्ट किया था। थाईलैंड के द्वारा सितरंग इसको नाम दिया गया। फिर है cyclone Midhili, this made landfall in Bangladesh. ये मिथिली नाम किस कंट्री के द्वारा दिया गया है? तो ये मालदीव्स के द्वारा दिया गया है। मालदीव्स ने ये नाम सजेस्ट किया था। इसको इस साइक्लोन ने अफेक्ट किया है ओडिशा, आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश ने, और बे ऑफ बंगाल में ये साइक्लोन फॉर्म हुआ था। अब नेक्स्ट है साइक्लोन हमून, ये नाम दिया है ईरान ने। ये साइक्लोन भी बे ऑफ बंगाल में फॉर्म हुआ था। Cyclones तेज एंड हमून, इन्हें ट्विन cyclones के नाम से जाना जा रहा था। नॉर्थ इंडियन ओशन में डेवलप हुए थे दोनों, ठीक है। तो ये दोनों ही याद रखिएगा, हमून के साथ तेज एक ट्विन साइक्लोन था। और फिर हमने 2018 में एक इस तरह का ट्विन साइक्लोन देखा था, लुबान और तितली, ठीक है। तो ये पीछे का थोड़ा याद रखिएगा। अभी तेज और हमून बे ऑफ बंगाल में फॉर्म हुआ और ईरान ने इसका नाम सजेस्ट किया था। Cyclone Tej was recently seen in news. The name Tej is given by which country? Tej नाम इंडिया के द्वारा दिया गया है। इस ये जो साइक्लोन है अरबियन सी में ये फॉर्म हुआ था और ओमान और यमन को बेसिकली अफेक्ट किया था इस साइक्लोन ने, ठीक है। तो तेज नाम दिया है इंडिया ने और हमून नाम दिया है ईरान ने, दोनों ही ट्विन cyclones थे। Cyclone Mandous has impacted which state recently? इसने तमिलनाडु को हिट किया है और यूएई के द्वारा नाम ये सजेस्ट किया गया। Cyclone Asani was recently seen in news. The name Asani is given by which country? इस नाम को दिया है श्रीलंका ने। बे ऑफ बंगाल में ये भी फॉर्म हुआ है। ओडिशा, आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल इन स्टेट्स को इसने अफेक्ट किया था। और 2022 का पहला स्टॉर्म था ये, ठीक है, नॉर्थ इंडियन ओशियन रीजन में साइक्लोन असानी 2022 का पहला साइक्लोन। इस तरह से कुछ ये यहाँ पर फॉर्म हुआ और फिर ये जो यहाँ वाले स्टेट्स इनको इसने अफेक्ट किया था। Cyclone Jawad has been named by which country? इसे नाम दिया है सऊदी अरबिया ने। इस साइक्लोन दिसंबर 2021 में ये आया था, आंध्र प्रदेश, ओडिशा और वेस्ट बंगाल इनको इसने अफेक्ट किया था। Which country has been affected by typhoon Muifa in 2022? अब एक एक चीज़ याद रखिएगा, हमारे यहाँ पर जिस चीज़ को साइक्लोन बोलते हैं, जब हम साउथ एशियन कंट्रीज़ में जाते हैं, चाइना जापान की साइड, वहाँ पर साइक्लोन को ही टाइफून बोला जाता है। ऑस्ट्रेलिया में इसी को विली विली बोला जाता है, ठीक है। तो टाइफून साइक्लोन ही है, लेकिन वहाँ टाइफून बोलते हैं। टाइफून मुइफा 2022 में अफेक्ट किया था इसने चाइना और जापान को।
पैसिफिक ओशियन में ओरिजिनेट हुआ था ये। साइक्लोन क्या है, हम इसकी बात कर रहे हैं इतनी देर से, तो यहाँ कुछ बेसिक चीज़ें वैसे आपको पता ही है। एक तरह का स्टॉर्म होता है जो वाटर बॉडी में फॉर्म होता है, बेसिकली सी में, ओशन में फॉर्म होता है, है ना। अब देख लेते हैं थोड़े से टर्म्स इसके, क्या क्या चीज़ें, कीवर्ड्स हैं इसके अंदर। साइक्लोन जो है कोई भी लो प्रेशर एरिया होता है विद विंड्स स्पाइरलिंग इनवर्ड्स, मतलब जब भी किसी जगह पर लो प्रेशर क्रिएट होता है तो लो, ये आपको पता होगा ज्योग्राफी का फंडा है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर हवा जाती है, है ना, मूव करती है। तो जब भी किसी जगह पर लो प्रेशर क्रिएट होता है तो उस जगह पे क्या होता है, बाहर से हाई प्रेशर से हवा आकर वहाँ पर आती है। तो कोई भी लो प्रेशर वाला एरिया होता है साइक्लोन, जहाँ पर बाहर से अंदर की ओर हवा आती है और फिर वो राउंड राउंड घूमती है, तो थोड़ा इस तरह से बन जाता है, चक्रवात बोलते हैं ना इसको। Cyclones rotate anti clockwise in northern hemisphere and rotate clockwise in southern hemisphere. अब इसको मैंने तो इस तरह से याद किया हुआ है, ये है हमारा इक्वेटर, ये सदर्न हेमिस्फीयर है, ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, है ना। हम यहाँ एन की ये जो चोटी है इससे शुरू करेंगे, ऐसे ऐसे होता है, है ना, और एस में ऐसे जाएंगे तो ये ऐसे घूम सकता है। तो बस ये याद रखने का तरीका है। साइक्लोन्स जो हैं अभी एन में ऐसे जा रहा है, ये कैसे घूम रहा है, एंटी क्लॉकवाइज, तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में एंटी क्लॉकवाइज होता है और सदर्न में क्लॉकवाइज होता है। याद हो गया। नेक्स्ट है the process of cyclone formation and intensification is called cyclogenesis. Cyclone जब बनता है, फॉर्म होता है और बहुत इंटेंस रूप ले लेता है अपना, इस पूरी प्रोसेस को साइक्लोजेनेसिस के नाम से जानते हैं। There are various types of cyclones depending on the type of prevailing low pressure system. अलग अलग तरीके के होते हैं, जैसे कि tropical cyclone, extra tropical cyclone और टोर्नेडोज। लो प्रेशर ज़्यादा है, कम है, उसी के अनुसार विंड की स्पीड तेज़ हो जाती है या कम हो जाती है, ज़्यादा डिज़ास्टर हो जाता है, बहुत तेज़ तेज़ घूम के ज़्यादा डिज़ास्टरस हो जाता है या कम डिज़ास्टरस है, उसी के आधार पर इन्हें अलग अलग टाइप्स में देखा जाता है। ठीक है, अब फिर से क्वेश्चंस पर आ जाते हैं। Which region of India is usually affected by tropical cyclones? कौन सा रीजन है बेसिकली? तो कोस्टल रीजन है, क्योंकि समुद्र में, ओशन में साइक्लोन्स आते हैं तो कोस्टल रीजन पर ही वो अफेक्ट करते हैं। और एक चीज़ ये भी याद रखिएगा, ओशन से ओशन में फॉर्म होता है साइक्लोन, लेकिन जैसे ही वो लैंड की तरफ आगे बढ़ता है ना तो वो ख़त्म हो जाता है, क्योंकि सारी पावर जो मिल रही है उसको पानी में इसीलिए मिल रही है क्योंकि वहाँ पर लो लो प्रेशर क्रिएट हुआ था। ठीक है, तो जैसे ही लैंड की तरफ वो आगे बढ़ता है वो ख़त्म होता जाता है। तो ये सारे एरियाज़ हैं जहाँ पर ट्रॉपिकल साइक्लोन्स हमें देखने को मिलते हैं। साइक्लोन्स को हमारे वाले रीजन में साइक्लोन्स बोलते हैं, टाइफून बोलते हैं, ईस्ट एशिया वाले रीजन में इसको टाइफून बोलते हैं। फिर हम ये यूएसए की साइड आ जाते हैं तो हरिकेन बोला जाता है और ऑस्ट्रेलिया में विली विली के नाम से जानते हैं Cyclones को, ठीक है। ये सारे ट्रॉपिकल Cyclones ही हैं। हर साल लगभग थर्टी के टाइम भी यहाँ पर मेंशन किया गया किस टाइम पर, क्योंकि जो ये हम लोगों को पता है अर्थ रोटेट करती है, है ना, सन के इर्द गिर्द, तो उसी के हिसाब से हमारे मौसम भी बनते हैं और उसी के हिसाब से सी का टेम्परेचर भी अलग अलग जगह पर अलग अलग तरीके का होता है। तो Cyclones फॉर्म होने के लिए एक इंपॉर्टेंट कंडीशन होती है कि सी का टेम्परेचर 27 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए, इससे ज़्यादा, ठीक है, इतना या इससे ज़्यादा। तो 27 डिग्री सेल्सियस सी का टेम्परेचर जब हम यहाँ पर आएँ यूएसए की साइड में, तो यहाँ इस साइड को जून से अक्टूबर के बीच में होता है, तो इस टाइम आता है यहाँ पर हरिकेन। फिर इधर आए हम तो अगस्त से अक्टूबर के टाइम पर यहाँ पर ये टेम्परेचर मिलता है, तो इसलिए इस टाइम पर यहाँ हरिकेन आते हैं। हमारे यहाँ पर देखें साइक्लोन तो अक्टूबर से लेकर नवंबर, और यहाँ थोड़ा इंडियन ओशन में जाएंगे तो दिसंबर टू मार्च का टाइम, उस टाइम यहाँ पर कंडीशंस बनती हैं इसके लिए। विली विली जो आता है ऑस्ट्रेलिया में, यहाँ पर जनवरी से मार्च का टाइम होता है, और टाइफून के लिए मई टू दिसंबर का टाइम ऐसा होता है जब Cyclones बनने की कंडीशन वहाँ पर बनती हैं, ठीक है। अब एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन की बात करें तो इस एरिया में एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन बनते हैं। यहाँ पर पता है बनने की कंडीशन, जैसे वहाँ हमने देखा था 27 डिग्री सेल्सियस से ऊपर होना चाहिए टेम्परेचर, वो एक मेजर कंडीशन है जो होनी चाहिए। यहाँ पर ना ठंडी हवाएं और गर्म हवाएं जब एक दूसरे से टकराती हैं, एक दूसरे से मिलती हैं, तो फिर वहाँ पर साइक्लोन क्रिएट होता है, ठीक है। तो ये ट्रॉपिकल एरिया में क्योंकि नहीं है इसलिए इसको एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन बोलते हैं, और ये भी लो प्रेशर क्रिएट होने की वजह से ही बनता है, ठीक है, इसीलिए ट्रॉपिकल ही इसको बोलते हैं, एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल हो जाता है ये। Which country has been affected by typhoon Meari? Typhoon हम लोगों ने देखा कहाँ होता है, बोलते हैं जापान को अफेक्ट किया था इस टाइफून ने, पैसिफिक ओशियन में आया था और नॉर्थ कोरिया के द्वारा ये नाम दिया गया है। Which country has been affected by typhoon Hinnamnor? ये टाइफून भी जापान को इसने अफेक्ट किया था और जापान साउथ कोरिया दोनों कंट्रीज़ को पैसिफिक ओशियन में ओरिजिनेट हुआ था। Which country has been affected by cyclone Batsirai in 2022? तो इसको मेडागास्कर जो है इसको अफेक्ट किया था इस टाइफून ने, सॉरी इस साइक्लोन ने। साउथ वेस्ट इंडियन ओशन में ये फॉर्म हुआ था, मॉरिशस के द्वारा ये नाम दिया गया है। Which country has been affected by typhoon Alex in June 2022? देखिए टाइफून का नाम आप सुनेंगे ना तो थोड़ी आसानी हो जाएगी, क्योंकि इंडियन ओशन वाला टाइफून साइक्लोन फिर वो नहीं होगा, ठीक है। तो बाहर की कंट्रीज़, यहाँ पर हम देखें क्यूबा को इसने अफेक्ट किया था, अटलांटिक ओशन में फॉर्म हुआ था। Which country has been affected by typhoon Cody in June 2022? ये कंट्री है फिजी जिसको इसने अफेक्ट किया था, पैसिफिक ओशन में ये टाइफून फॉर्म हुआ था। Which country has been affected by typhoon Ma-on in August 2022? ये कंट्री है फिलीपींस और हांगकांग के द्वारा ये नाम दिया गया था।
What causes tropical cyclones to rotate? तो कौन से कारण है, कौन सा कारण है जिसकी वजह से रोटेट होता है ट्रॉपिकल साइक्लोन? ये कारण है कोरियोलिस फोर्स। अब जैसे हमने बात की थी कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर हवाएँ जाती हैं, लेकिन ये हवाएँ घूम कैसे जाती हैं? और जो हमने देखा नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में एंटी क्लॉकवाइज, सदर्न में क्लॉकवाइज, ये घूम कैसे जाती हैं? तो कोरियोलिस फोर्स की वजह से ये घूमती हैं, क्योंकि हमारा प्लैनेट रोटेट हो रहा है, तो उस रोटेशन की वजह से कोई भी, अम, और चीज़ पर भी उस रोटेशन का इफेक्ट पड़ता है, उसी को बोलते हैं कोरियोलिस इफेक्ट। ठीक है, इस तरह से जो कुछ घूम जाता है। Cyclones of the Bay of Bengal region mainly occur during, किस दौरान ये, अ, साइक्लोन्स फॉर्म होते हैं बे ऑफ बंगाल में? तो pre and post monsoon period में बेसिकली देखे जाते हैं। Which of the following tropical cyclones had hit the western coast of India in May 2021? ये आया था तौकाते, म्यांमार के द्वारा ये नाम दिया गया था। अम, अरेबियन सी में ये, अ, मर्ज, अ, अरेबियन सी में ये फॉर्म हुआ था। 2021 का पहला साइको-, साइक्लोनिक स्टॉर्म था। गुजरात को इसने अफेक्ट किया था। ट्रॉपिकल साइक्लोन है, नाम दिया गया इसका म्यांमार के द्वारा। अब ये वही चीज़ें जो हम देख चुके हैं। साइक्लोन्स बोला जाता है इंडियन ओशियन और वेस्टर्न पैसिफिक, अ, एरिया में पूरे हरिकेन्स बोला जाता है अटलांटिक और ईस्टर्न पैसिफिक, अ, रीजन में, और टाइफून्स साउथ ईस्ट एशिया में बोला जाता है। The centre of a cyclone is a calm area, it is called the what of the storm. जो सेंटर होता है, जो ये आप देख रहे हैं, इसको बोला जाता है आई, ठीक है। और ये बहुत शांत एरिया होता है, यहाँ पर कुछ भी मूवमेंट नहीं हो रही होती बिल्कुल। आप साइक्लोन के आई में अगर खड़े हैं ना तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि आसपास इतनी तेज़ हवाएँ चल रही हैं या तूफान आया हुआ है, क्योंकि ये बहुत शांत एरिया होता है, इसको आई कहते हैं, ठीक है। Temperate cyclone are also termed as, temperate cyclones को extra tropical cyclones, wave cyclone और डिप्रेशन, इन सभी नामों से जाना जाता है, ठीक है। तो एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन जो हमने देखे थे उसको टेम्परेट साइक्लोन भी कहते हैं। Which term for the cyclone is applied in the China, China Sea and Pacific Ocean? तो हमने देखा वहाँ पर टाइफून के नाम से जाना जाता है। Which term is applied for the cyclone distributed in the Indian Ocean? तो इनको क्या बोलते हैं? ट्रॉपिकल साइक्लोन बोलते हैं। अब लास्ट में क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, cyclone Michaung was recently seen in news, the name Michaung is given by which country? Yemen, India, Myanmar या बांग्लादेश? आंसर बताएगा कमेंट में। और इसी के साथ वीडियो का होता है and. Thank you so much for watching. जय हिंद।